हेलो दोस्तों दोस्तों आज का जो हमारा पौधा है वो है गुलाब का पौधा, रोज़ प्लांट। और जैसा कि दोस्तों अब सर्दी का मौसम आने वाला है तो आपको अपने गुलाब के पौधे को बहुत ही अच्छे से तैयार करके रख लेना है, ताकि आने वाला जो सर्दी का मौसम है उस मौसम में आपका जो गुलाब का पौधा है वो बहुत ही अच्छी खासी मात्रा में फ्लावरिंग करे। क्योंकि वो जो मौसम होता है दोस्तों वो गुलाब के लिए बहुत ही बेटर मौसम होता है। उस मौसम में गुलाब में बहुत ही अच्छी खासी नई ग्रोथ आती है। नई ग्रोथ के साथ साथ पूरा ही जो सर्दी का मौसम होता है उस टाइम पौधा बहुत ही अच्छी खासी मात्रा में फ्लावरिंग करता है। तो अभी से अगर आप अपने पौधे को तैयार करके नहीं रखोगे तो आने वाले सीज़न में आप कितने भी पौधे को न्यूट्रिशन क्यों ना दे दो, आपके पौधे में आपको फ्लावरिंग नहीं मिलेगी। बहुत सारे लोग यह सवाल करते हैं कि उनका जो गुलाब का पौधा है वो बरसात में ख़राब हो गया है, तो उसके लिए ये जो वीडियो है दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में मैं आप सभी को एक प्रॉपर न्यूट्रिशन बताऊँगी, बहुत ही हेल्दी फूड बताऊँगी गुलाब के पौधे के लिए, जिससे आपका जो पौधा है वो बहुत ही अच्छी खासी मात्रा में ग्रोथ भी करेगा और पौधा फ्लावरिंग भी करेगा। वो बिल्कुल ही ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र होगा, पौधे में बहुत ही अच्छी खासी रिजल्ट आएगी, उससे आपके पौधे को वो कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। साथ ही जो है दोस्तों वो आपके किचन में ही बहुत ही आसानी से उपलब्ध भी हो जाएगा, एक रुपए के खर्च भी नहीं लगेंगी और पौधे में बहुत ही अच्छी खासी रिजल्ट आपको देखने को मिलेगी। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं किरण और मैं स्वागत करती हूं आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल छोटी सी बगिया में। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले गुलाब एक ऐसा पौधा है दोस्तों जो सारे ही लोग अपने गार्डन में लगाने के शौकीन रखते हैं। सारे ही लोग अपने गार्डन में इस पौधे को ज़रूर से ज़रूर लगाते हैं, क्योंकि ये जो पौधा है दोस्तों ये सारे ही लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। लेकिन उसके साथ ही आपको यह जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये जो है दोस्तों ये एक बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव प्लांट होता है। इसकी हमें बहुत ही अच्छे से केयर करने की आवश्यकता होती है, साथ ही साथ इसको समय समय पर अच्छी फीड करने की भी आवश्यकता होती है। आप छोटी सी भी मिस्टेक अपने गुलाब के पौधे में नहीं कर सकते हो। अगर आप थोड़ी सी भी मिस्टेक करोगे तो आपका जो पौधा है वो बहुत ही जल्दी ख़राब भी हो सकता है, क्योंकि ये एक बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव प्लांट होता है। देख सकते हैं आप मेरे गुलाब के पौधे को, गुलाब के पौधे में कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो आज जिस चीज़ का मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ वो चलिए मैं आप सभी को सबसे पहले दिखा देती हूँ। तो यह जो चीज़ आप देख रहे हैं दोस्तों, एक इस चीज़ के सहायता से ही आपका जो गुलाब का पौधा है वो जितना ज़्यादा हेल्दी होगा उतना ही ज़्यादा इस ये जो है आपके पौधे को कीड़े मकोड़ों से भी प्रोटेक्ट करेगा। और ये आपके किचन में ही मिल जाने वाला बहुत ही मामूली सा चीज़ है। डेली ही डेली ही तौर के डेली ही इस्तेमाल के तौर पे आप जो है दोस्तों अपने किचन में इसका इस्तेमाल करते हो। यह क्या चीज़ है ये आपको वीडियो में आगे पता चलेगा। मैं अभी कुछ केयर के बारे में आप सभी को बता देती हूँ जो इम्पोर्टेंट है और आपको अपने पौधे में अभी खास करके करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले आपको यह करना है दोस्तों कि पौधे में जो भी फ्लावर्स खिल के और सूख रही हैं, उनको आपको सबसे पहले कट करके हटा लेना है। उसके बाद दूसरा चीज़ जो करना है वो यह करना है, गमले की साफ़ सफाई समय समय पे बनाए रखनी है, क्योंकि गमले में बहुत ही ज़्यादा अभी के टाइम पे खरपतवार निकल के आ जाते हैं, वो पौधे के न्यूट्रिशन को ले लेते हैं, इसीलिए पौधे में अच्छी ग्रोथ आपको नहीं मिल पाती है। साथ ही आपको अपने पौधे को पूरा प्रॉपर धूप ज़रूर से ज़रूर दिलाना है। पौधे को जितना अच्छा धूप मिलेगा उतने अच्छे पौधे में नई ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। इसलिए इन छोटी छोटी चीज़ों को आपको ध्यान देना गुलाब के पौधे में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद जो भी नई ग्रोथ आती है वो नई ग्रोथ को जो है दोस्तों आपको जो चीज़ मैंने दिखाया इस चीज़ को स्प्रे करना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इसका स्प्रे से क्या होगा, इसके स्प्रे से जो है आपकी जो भी नई ग्रोथ आ रही है उसमें मकड़ियाँ वगैरह आके नहीं लगेंगी, कीड़े मकोड़े आके नहीं लगेंगे। अभी के टाइम पे जो हमारे पौधे को सबसे ज़्यादा ख़राब करते हैं वो कीड़े मकोड़े फंगस वगैरह ही होते हैं, क्योंकि बरसात के पानी के कारण यह सारी चीज़ें जो है वो बहुत ही ज़्यादा पौधे में देखने को मिलती है। तो चलिए अब मैं बताती हूँ आप सभी को कि ये जो चीज़ है दोस्तों ये क्या है और इसका क्या-क्या फ़ायदे हैं आपके पौधे में। तो यह जो चीज़ आप देख रहे हैं दोस्तों ये है चावल का पानी। जब भी आप चावल बनाते हो तो उसको धोते हो चावल को और उस पानी को आप क्या करते हो, फेंक दिया करते हो। उस पानी को आप बिल्कुल भी ना फेंकें, उस पानी को आप स्टोर करके रख लें और उसका अपने अपने पौधे में इस्तेमाल कर सकते हो। इसके हमारे पौधे में क्या-क्या फ़ायदे होते हैं वो भी मैं आप सभी को एक्सप्लेन कर देती हूँ। यह जो चावल का पानी आप देख रहे हैं दोस्तों, इसमें लैक्टोबैसिल नाम का जीवाणु पाया जाता है, जो आसानी से जो है दोस्तों हमारे जो भी पौधे में हम डालते हैं उसके जड़ों को मजबूत बनाने में बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है। उसके साथ ही इसमें सेवन प्रोटीन और थर्टी फाइबर्स पाए जाते हैं और साथ ही जो है दोस्तों फिफ्टीन एमिनो एसिड भी पाए जाती हैं, जिसके कारण से पौधे का विकास जो है वो बहुत ही तेज़ी से होता है और पौधा ज़्यादा से ज़्यादा हेल्दी हो पाता है। तो इसको हम लोग फेंकने के बजाय जो है हम अपने पौधे में ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करें, चाहे वो गुलाब, गुड़हल, मोगरे जो भी फ्लावरिंग plant हो, आप सारे ही फ्लावरिंग plant में इसका इस्तेमाल कर सकते हो। कितनी क्वांटिटी में करना है, कैसे करना है, वो भी मैं आप सभी को बताऊंगी। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं और दो फर्टिलाइज़र ली हुई हूँ, वो क्या-क्या हैं वो सब आप सभी को बता देती हूँ। उसके बाद मैं तीनों ही को मिला के जो है वो एक प्रॉपर न्यूट्रिशन बना के अपने पौधे को दूंगी। उसके बाद जो दूसरा चीज़ आप देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे हमने आलू और प्याज के छिलके को भिगो के पानी में कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए रख लिया हुआ था। और ये जो आलू के छिलके होते हैं दोस्तों, इसमें पोटेशियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस जैसे गुण पाए जाते हैं और कई तरह के विटामिन, पोषक तत्व पाए जाते हैं जो पौधे के वृद्धि के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। इसलिए आलू के छिलके को भी जब भी आपकी किचन में निकले तो आप उसको भी वेस्ट ना समझे और ना ही फेंकें, आप उसको भी स्टोर करके रख सकते हो और अपने पौधे में उसका इस्तेमाल कर सकते हो। उससे आपके पौधे में बहुत ही अच्छी खासी रिजल्ट आएगी। उसके बाद चलिए मैं बताती हूँ आप सभी को कि प्याज के छिलके में कौन-कौन से गुण होते हैं जो पौधे के लिए किस-किस तरह से फ़ायदे पहुँचाते हैं।
यह जो प्याज के छिलके होते हैं दोस्तों, इसमें बहुत ही अच्छी खासी मात्रा में आयरन, कैल्शियम, मैग्नीशियम और कॉपर जैसे गुण पाए जाते हैं, जो हमारे पौधे को जो भी न्यू नई नई सूट्स आती हैं, जो नई नई बेसल सूट्स आती हैं, उनको ग्रोथ करने में और हेल्दी बनाए रखने में बहुत ही अच्छे से हेल्प करते हैं। और ये एक बहुत ही बेहतरीन जैविक खाद के रूप में हमारे पौधे में काम करता है। साथ ही जो है दोस्तों, ये हमारे इंडोर Plants और आउटडोर Plants दोनों ही plant में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। यह जो है दोस्तों, आपके बगीचे के पौधे को स्वस्थ बनाए रखने में बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है। इसलिए प्याज के छिलके आप पंद्रह दिन में एक बार अपने पौधे में ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करें, उससे आपके पौधे में बहुत ही अच्छी खासी रिजल्ट आएगी। पौधे में जो है दोस्तों किसी भी तरह के फंगस वगैरह अगर लगे हुए हैं तो वो भी दूर हो जाएंगे और पौधे में आपके बहुत ही अच्छी खासी ग्रोथ भी देखने को मिलेगी। इसका आप लिक्विड भी बना के इस्तेमाल कर सकते हो या फिर जो है दोस्तों आप इसके छिलके को पाउडर के फॉर्म में भी इस्तेमाल कर सकते हो। सुखा के और मिक्सर ग्राइंडर की सहायता से पीस के आप इसको मिट्टी में भी दबा सकते हो। आप कई तरह से इसका इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन आज जो है वो लिक्विड के फॉर्म में मैं बना के लाई हुई हूँ, तो लिक्विड के फॉर्म में ही मैं आप सभी को बताऊंगी। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने आलू और प्याज के छिलके को जैसा कि मैंने बताया कम से कम छः से सात घंटा हो चुका है, मैंने इसको भिगो के रख लिया हुआ है। अब आपको क्या करना है, इसको डायरेक्ट इस्तेमाल नहीं करना है। आपको सबसे पहले इन छिलकों को छान के अलग कर लेना है, क्योंकि छिलके हमारे गमले में नहीं जाने चाहिए। छिलके अगर हमारे गमले में चले जाते हैं तो वो हमारे गमले में फंगस पैदा कर देते हैं। तो इन छिलकों को आप सबसे पहले इस तरह से छान के और हटा लें। देख सकते हैं ये जो है ये हमारा 200 से 300 एम एल पानी होगा दोस्तों। और ये जो हमने लिया हुआ है एक गिलास इतना, मतलब 100 से 150 एम एल जो है ये हमारा होगा चावल का पानी। ये दोनों ही को हम लोग क्या करेंगे, एक साथ सबसे पहले मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद जो है दोस्तों ये हमारा आधा लीटर जो है वो फर्टिलाइज़र प्रॉपर बन के तैयार हो जाता है। तो आप भी इसी तरह से क्वांटिटी का मेजरमेंट इसी तरह से करें, मेरी ही तरह से, तभी आप सभी को अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ हमने हाफ लीटर जो है वो फर्टिलाइज़र बना लिया हुआ है। अब आपको क्या करना है, एक एक के अनुपात में पानी का डाइल्यूट कर लेना है। मतलब हमने यहाँ हाफ लीटर जो है वो फर्टिलाइज़र लिया हुआ है, तो और हाफ लीटर हम लोग इसमें पानी का डाइल्यूट करेंगे। तो ये जो मेरा मग है दोस्तों ये हाफ लीटर का मेजरमेंट है। तो यहाँ हाफ लीटर मैं क्या करूँगी, पानी ले लूँ, ले लूँगी और इसमें सौ से डेढ़ सौ एम एल फर्टिलाइज़र को डाइल्यूट कर लूँगी। कुछ इस तरह से आपको डाइल्यूट कर लेना है। और डाइल्यूट करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, जल्दी जल्दी गमले की मिट्टी की गुड़ाई नहीं करनी होती है। आपको जो है वो सप्ते में एक बार ही, महीने में पंद्रह दिन में एक बार ही गमले की मिट्टी की गुड़ाई करनी होती है। तो इसलिए आप गुड़ाई ना करें, आप इस तरह से जो है ऊपर से फर्टिलाइज़र को दे दें। देख सकते हैं गमले का ड्रेनेज बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, इसीलिए जो है वो मिट्टी में कितना जल्दी जो है वो फर्टिलाइज़र सोख लिया है। और हमने उतने ही मात्रा में फर्टिलाइज़र को दिया हुआ है जितना जो है हमारा गमले का मिट्टी अच्छे से सोख ले और पूरा ही नीचे तक रूट्स तक पौधे को न्यूट्रिशन मिल जाए। ज़्यादा नहीं देना है आपको कि आपका जो है वो गमले के नीचे से न्यूट्रिशन बह के चल जाए। वो अगर बह के भी चला जाएगा तो वो आपके पौधे में फिजूल वेस्ट हो जाएगा। तो इसलिए आपको उतना ही फर्टिलाइज़र देना है जितना जो है वो गमले को मिल जाए और पौधे को मिल जाए। तो इस तरह से हमने अपने पौधे को दे दिया है और इसी तरह से जो है दोस्तों मैं फर्टिलाइज़र घर में ही बना के अपने पौधे को देती हूँ। ओवरऑल मेरे पौधे में बहुत ही अच्छी खासी रिजल्ट आती है, अच्छी खासी मात्रा में पौधे में फ्लावरिंग भी जो है दोस्तों वो हो रही है। गुड़हल में भी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, चाहे वो हाइब्रिड हो या देसी हो, सारे ही पौधे में बहुत ही अच्छी खासी रिजल्ट है, बहुत ही अच्छी खासी फ्लावरिंग हो रही है। ओवरऑल मेरे गार्डन का जो व्यू है वो बहुत ही प्यारा है और सारे ही पौधे का हेल्थ भी बहुत ही अच्छा है। मैं हमेशा ऑर्गेनिक चीज़ों का ही इस्तेमाल करती हूँ, आप सभी के साथ भी ऑर्गेनिक चीज़ें ही शेयर करती हूँ, ताकि पौधे में अगर क्वांटिटी में थोड़ी ऊपर नीचे भी हो जाए तो किसी भी तरह के पौधे को डिफ़िकल्टीज ना आए। और ख़ास करके जो बिगनर्स होते हैं उन्हें तो केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ करना ही नहीं होता है, वो ज़्यादा से ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइज़र को अवॉइड करें, वही सबसे अच्छी बात है। तो इसी तरह से आप भी इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल पंद्रह दिन में एक बार करें, आपके पौधे में बेहतर रिजल्ट आएगी, बहुत ही अच्छी खासी रिजल्ट आएगी। तो मेरी इस छोटी सी वीडियो में दी गई जानकारी अगर आप सभी को अच्छा लगा दोस्तों तो मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। आपने इस वीडियो को अगर आप हमारे चैनल पर नहीं आए हैं तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर से जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियोस आएंगी उनके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी को मिल जाएंगे। इस वीडियो को आपने पूरा देखा उसके लिए मैं आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद देती हूँ। मिलते हैं एक अनदर वीडियो पे। Bye bye.